नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है जीके बुक वाइज सीरीज़, और जिसके अंतर्गत हम सबसे पहले NCERT सार संग्रह को कवर कर रहे थे। इस सीरीज में हम जीके को टॉपिक वाइज कवर कर रहे हैं। सबसे पहले हमने आधुनिक भारत के इतिहास को पूरा कवर किया। अगर आपने उस सीरीज को नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब हम भारतीय भूगोल को कवर कर रहे हैं। इस सीरीज की हमारी तीन वीडियोस ऑलरेडी आ चुकी हैं ज्योग्राफी की। अगर आपने उन्हें भी नहीं देखा तो आप इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है वहां से आप उनको देख सकते हैं। तो ये हमारा आज इस सीरीज का चौथा भाग होगा। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आज का हमारा, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्र में जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, जलोढ़ मृदा पाई जाती है, इंग्लिश में जिसे एलुवियल सॉइल लिखा जाता है, ठीक है। भारत के लगभग 22% क्षेत्रफल में यह मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। भारत का जो पूरा उत्तरी मैदान भाग है वो जलोढ़ मिट्टी का ही बना हुआ है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज आपको याद रखनी है, यह जो जलोढ़ मिट्टी है ये भारत की सबसे उपजाऊ मिट्टी भी है, तो ये भी आपको याद रखना है, पेपर में पूछा जा सकता है। चलिए, वहीं से हमने शुरू किया है जहां हमने लास्ट पार्ट में छोड़ा था, तो इसीलिए आपको पूरी सीरीज को अच्छे से फॉलो करना है। आपकी पूरी NCERT सार संग्रह टॉपिक वाइज आपका यहां पे कवर हो जाएगा, आपको दोबारा बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नोट्स की फॉर्म में, वन लाइनर की फॉर्म में हम प्रश्न बना के यहाँ पे पढ़ते हैं अतिरिक्त तथ्यों के साथ। चलिए, दूसरा प्रश्न है हमारा, गंगा के मैदान की पुरानी जलोढ़ मृदा कहलाती है। देखिए, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि जो जलोढ़ मिट्टी है, जिसके बारे में हमने अभी बात करी कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में यही मिट्टी पाई जाती है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम बांगर कहते हैं और जो नई जलोढ़ मिट्टी होती है उसे खादर कहते हैं। तो ये प्रश्न पेपर में पूछा जा चुका है, आपको याद रखना है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी उसे कहते हैं बांगर, नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है, ठीक है। चलिए, एक और चीज आपको मिट्टियों को लेकर याद रखनी है कि जो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है उसने पूरे भारत की मिट्टी को आठ वर्गों में विभाजित किया है, ठीक है। कौन-कौन से वो वर्ग हैं? तो देखिए, पहला आता है जलोढ़ मिट्टी, दूसरी काली मिट्टी, इसके अलावा लाल मिट्टी में किया है लेटराइट मिट्टी, शुष्क मिट्टी, लवणीय मिट्टी, पीट मिट्टी और वन मिट्टी। इन आठ वर्गों में विभाजित किया है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने। प्रश्न बन सकता है कितने वर्गों में किया है, आठ वर्ग आपने बताने हैं। चलिए, नेक्स्ट है हमारा रेगूर मृदा को किस अन्य नाम से जाना जाता है? रेगूर मृदा या रेगूर मिट्टी को हम काली मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी कई बार पेपर में पूछा गया है। आपको काली मिट्टी पूछता है कि काली मिट्टी का अन्य नाम क्या है, तो काली मिट्टी को रेगूर मिट्टी भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और एक और चीज आपको काली मिट्टी को लेकर याद रखना है कि इसका जो काला रंग होता है वह इसके इसमें जीवाश्म की ज्यादा वो होती है, अधिकता होती है जीवाश्म के कारण और टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण इसका रंग काला होता है। ज्यादातर आपको याद रखना है जीवाश्म के कारण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा रेगूर मृदा का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? रेगूर मृदा यानी काली मिट्टी, ठीक है, दोनों एक ही नाम है। काली मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार आपके महाराष्ट्र में पाया जाता है। महाराष्ट्र के अलावा देखिए अन्य राज्यों के कुछ क्षेत्रों में भी काली मिट्टी मिलती है, लेकिन अगर सर्वाधिक विस्तार पूछेगा तो ये महाराष्ट्र में पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा गुजरात, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, यहां पर भी कुछ क्षेत्रों में काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। चलिए, लेकिन सर्वाधिक पूछेगा तो महाराष्ट्र। नेक्स्ट है हमारा मालवा पठार में किस मृदा की अधिकता पाई जाती है? तो जो मालवा का पठार है उसमें भी हमें काली मिट्टी की ही अधिकता पाई जाती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। कहीं पर मैंने काली मिट्टी लिखा है, कहीं पर इसे रेगूर मिट्टी लिखा है, ठीक है। तो मैं ऊपर ही बता चुका हूं, दोनों एक ही नाम है। आपको अगर ऑप्शन में आ जाए कि मालवा पठार में किस मृदा की अधिकता है, काली मिट्टी ऑप्शन में नहीं होगा तो रेगूर ऑप्शन में होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया है कि काली मिट्टी का अन्य नाम क्या है, तो रेगूर मिट्टी इसका नाम है, ठीक है। इसको लेके आपके दो प्रश्न और हैं, उनको यहां पे देखेंगे। पहला है ये वाला, किस मृदा को कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है? कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है काली मृदा या रेगूर मिट्टी, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है कि कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है, तो वो है आपकी काली मिट्टी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसे हम काली कपास की मिट्टी भी कहते हैं, ठीक है। काली मिट्टी को काली कपास की मिट्टी भी कहते हैं क्योंकि ये कपास की खेती के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त है। चलिए नेक्स्ट है, किस मृदा को स्वतः जुताई वाली मृदा भी कहा जाता है? तो स्वतः जुताई वाली मृदा यह काली मिट्टी को ही कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, इससे जुड़ा हुआ फैक्ट है, आपको पूछा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा लेटराइट मिट्टी मुख्यतः किन राज्यों में पाई जाती है? देखिए जो लेटराइट मृदा है हमारी, यह आपके मुख्यतः केरल, कर्नाटक और महाराष्ट्र राज्य में पाई जाती है। अगर हम इसको ज्योग्राफिकल वे में देखें तो ये भारत का जो प्रायद्वीपीय भारत है, ठीक है, हमने बात करी थी कि इधर की साइड आपका मालाबार तट है, तो मालाबार तटीय क्षेत्रों में ही ज्यादातर आपकी लेटराइट मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। आपका महाराष्ट्र भी इधर ही पड़ता है, केरल भी इधर पड़ता है, कर्नाटक भी आपका इधर पड़ता है। तो आपको दो बातें याद रखनी है। पहला, अगर राज्यों के नाम पूछेगा तो इधर की साइड के आपके जो राज्य होंगे जैसे केरल है, कर्नाटक, महाराष्ट्र, यहां पे लेटराइट मिट्टी मिलती है। अगर राज्यों के नाम ना हो, तट का नाम पूछ ले, तो आप जानते हैं इधर आपका मालाबार तट होता है, इधर आपका कोरोमंडल तट होता है। तो मालाबार के तट में ज्यादा मिट्टी कौन सी पाई जाती है? लेटराइट मिट्टी। ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये भी पूछा जाता है। नेक्स्ट है हमारा, चाय बागानों के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त होती है? तो चाय बागानों के लिए लेटराइट मिट्टी ही सबसे उपयुक्त मानी जाती है, ठीक है। चाय की खेती के लिए, इसके अलावा काजू की खेती के लिए, इलायची के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी लेटराइट को ही माना जाता है। जब हमने अभी ऊपर आठ वर्गों में विभाजित किया था पूरे भारत की मिट्टी को, तो उसमें हमने देखा था ना कि लेटराइट भी है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो लेटराइट मिट्टी किसके लिए इंपॉर्टेंट है? चाय बागानों के लिए। इसके अलावा जो इलायची की खेती होती है, काजू की खेती होती है, उसके लिए भी लेटराइट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उपयुक्त है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, लोहे की मात्रा अधिक होने के कारण कौन सी मृदा दिनों दिन अनुर्वर होती जा रही है? तो अनुर्वर होती जा रही है लेटराइट मिट्टी। अब देखिए दो क्वेश्चन बन गए। पहला कि किस मिट्टी में लोहे की मात्रा अधिक होती है, तो वो है लेटराइट मिट्टी में, और इसी कारण से ये दिन प्रतिदिन क्या होती जा रही है, अनुर्वर होती जा रही है। तो पूछा जा सकता है, ठीक है। दो क्वेश्चन इस तरीके से बनेंगे। एक तो आपका ऐसे बन जाएगा कि लेटराइट मिट्टी में किसकी अधिकतम होती है, तो लोहे की मात्रा यहां पे ज्यादा होती है। दूसरा आपको ऐसा पूछेगा कि लेटराइट मिट्टी जो अनुर्वर होती जा रही है किस कारण से, तो लोहे की अधिकता से, ठीक है। और एक तो इस टाइप से ही पूछा जा सकता है जैसा यहां पे प्रश्न लिखा है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। घुमाकर पूछता है, आपको बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। चलिए एक और चीज आपको लेटराइट को लेकर याद रखना है, इसमें हमने बात करी लोहे की अधिकता होती है, लोहे के अलावा इसमें सिलिका की भी बहुलता होती है, ठीक है, लेकिन मुख्यतः जो इसको नुकसान पहुंचाती है वो लोहे की अधिकता है। एक और चीज आपको लेटराइट मिट्टी को लेकर याद रखना है कि लेटराइट मिट्टी को अलग-अलग वर्गों में विभाजित किया गया है। जैसे लेटराइट को किया गया है गहरी लाल लेटराइट में, इसके अलावा सफेद लेटराइट मिट्टी में, और इसके अलावा भूमिगत जलवायु लेटराइट मिट्टी में। तो इन रूप में इसे वर्गीकृत किया गया है। ये मैं क्यों बता रहा हूं, अब इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सुनिए।
अगर आपको पूछे सबसे कम अनुर्वर अनुपजाऊ मिट्टी, लेटराइट मिट्टी कौन सी होती है, तो सफेद वाली होती है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अलग-अलग वर्गों में विभाजित किया गया है, इनमें से भी अगर लेटराइट का भी डिटेल में पूछे कि सबसे कम अनुपजाऊ कौन सी होती है, तो जो सफेद लेटराइट होती है ये सबसे कम अनुपजाऊ होती है, ठीक है, सबसे कम उपजाऊ होती है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, मृदा की क्षारीयता को कम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो जो मिट्टी होती है उसका जो क्षार होता है वो ज़्यादा होता है, तो उस क्षारीयता को कम करने के लिए उसमें जिप्सम मिलाया जाता है, ठीक है। तो क्षार को कम करने के लिए जिप्सम मिलाते हैं। और जो अम्लीय मृदा होती है, एसिडिक मृदा होती है, को कृषि योग्य बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो वहां पे लाइम यानी चूने को मिलाया जाता है। तो दोनों याद रखना है, अगर मिट्टी क्षारीय है तो उसे जिप्सम से हम नॉर्मल करते हैं, और अगर मिट्टी अम्लीय है तो उसे हम लाइम या चूने से मिला के हम उसे क्या करते हैं, कृषि योग्य बनाते हैं। तो दोनों बातें आपको याद रखनी है, दोनों पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारत की मृदाओं में किस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है? तो भारत की मृदाओं में सबसे जो हम बात करें अगर किस तत्व की कमी पाई जाती है, तो भारत की मिट्टियों में जस्ते की कमी पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है? अभी हमने बात करी कि अगर मिट्टी क्षारीय है तो उसे नॉर्मल बनाने के लिए हम उसमें क्या मिलाते हैं, जिप्सम मिलाते हैं। अगर पूछे भारत में सबसे ज्यादा क्षारीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है, तो यह मृदा उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, लवणीय मृदा में किसकी कमी पाई जाती है? तो देखिए जो हमने आठ वर्ग देखे थे उन्हीं में से एक है आपका लवणीय मिट्टी, और इसमें नाइट्रोजन और चूने की कमी पाई जाती है। यह भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। नेक्स्ट है हमारा, जैव मृदा का रंग नीला क्यों होता है? जैव मृदा इसका रंग नीला होता है अम्लीय और फेरस आयरन के कारण। तो ये इंपॉर्टेंट है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहूंगा लेकिन पूछा जा सकता है, ठीक है, कि किस मिट्टी का रंग नीला होता है, ऐसे पूछ सकता है। तो ये होती है जैव मृदा और यह अम्लीय और फेरस आयरन के कारण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, पश्चिमी राजस्थान की मृदा में किस खनिज की अधिकता पाई जाती है? जो पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी होती है इसमें कैल्शियम की अधिकता पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। मरुस्थलीय मृदा में किस पोषक तत्व का अभाव पाया जाता है? जो मरुस्थलीय मृदा होती है उसमें नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है, यह भी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है।
अगला प्रश्न है हमारा, सबसे कम जल धारण क्षमता किस मृदा में होती है? सबसे कम जल धारण क्षमता जो होती है यह बलुई दोमट मिट्टी में होती है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, सबसे कम जल धारण क्षमता। नेक्स्ट है, पौधों को सबसे अधिक जल किस प्रकार की मिट्टी से प्राप्त होता है? तो पौधों को सबसे ज्यादा जल चिकनी मिट्टी से प्राप्त होता है। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे कम जल धारण क्षमता बलुई दोमट मिट्टी की होती है। सबसे ज्यादा जल पौधों को कौन देता है? तो वो देती है चिकनी मिट्टी। नेक्स्ट है, मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? तो देखिए, अगर किसी मिट्टी की उर्वरता कम हो रही है और उसकी उर्वरता बढ़ाने के लिए उसमें अगर हम दलहनी फसलों की यहाँ पे फसलें उगाते हैं, दलहनी प्रकार की फसलें, तो उसकी उर्वरता बढ़ने लगती है। तो ये आपको याद रखना है, मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए उसमें दलहनी फसलों को उगाया जाता है। चंबल घाटी का निर्माण किस भौगोलिक प्रक्रिया से हुआ है? देखिए, चंबल घाटी का निर्माण अवनालिका अपरदन, जिसे हम गली इरोजन कहते हैं, इस प्रक्रिया से हुआ है। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जाता है? मृदा अपरदन यानी कि सॉइल इरोजन की बात हो रही है, इंग्लिश में अगर कहें सॉइल इरोजन को वृक्षारोपण करके, वन रोपण करके रोका जा सकता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया है। तो जो मृदा अपरदन होता है इसे हम वृक्षारोपण, वन रोपण करके रोक सकते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड का गठन कब किया गया था? केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड, इसका गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, ठीक है। देश के अंदर भारत में जो मृदा अपरदन होता है उसको रोकने के लिए, उसके जो दुष्परिणाम होते हैं उनको रोकने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए इस बोर्ड का गठन किया गया था, ठीक है। तो केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड, इसका गठन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा और आज का अंतिम प्रश्न है, भारत के सर्वाधिक वृहद क्षेत्र में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो देखिए, भारत के सर्वाधिक बड़े जो बड़ा क्षेत्र है भारत का, उसमें आपके उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ऐसे क्वेश्चन भी पेपर में बन सकते हैं। ये सभी क्वेश्चन आपके NCERT के हैं, तो सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। आपको जो क्वेश्चन आते हैं इनमें से उनका आप रिवीजन करते हुए चलिए, और जो नहीं आते हैं उनको आप एक नोट्स बनाते हुए ज़रूर चलें। जो एक्स्ट्रा फैक्ट मैं साथ में बताता हूं उनको लिखते हुए ज़रूर चलें। आपके बहुत बेहतरीन नोट्स यहां पर बनेंगे जिनका आप बार-बार रिवीजन भी कर सकते हैं, जैसे ही आपको क्विक रिवीजन करने की ज़रूरत पड़े। साथ ही अगर हम बात करें पीडीएफ की इस सीरीज़ की, तो कुछ ही दिनों में जैसे ही कुछ पार्ट्स इसके हो जाते हैं, पीडीएफ आपको इसकी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।
तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, सीरीज़ अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और एक और बात मैं कहना चाहूँगा कि देखिए, सीरीज़ इस वीडियो को अभी हम थोड़ा सा छोटी वीडियो बन रही है ज्योग्राफी की, उसका कारण ये है कि मैं जो एक टॉपिक है, पर्टिकुलर टॉपिक, उसको एक ही वीडियो में सीमित करना चाहता हूँ। जैसे अगर आप देखेंगे आज की वीडियो में हमने भारत की मिट्टी से जुड़े हुए प्रश्नों को यहाँ पे कवर किया। लास्ट क्वेश्चन हमारा वनों से आया। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा वो वनों के ऊपर होगा। वनों से जुड़े हुए जो भी आपके प्रश्न बनते हैं, जो आपके प्रमुख संस्थाएं हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो एक टॉपिक एक सिंगल वीडियो में हो जिससे आपका जो सारा मिक्सअप है वो ना हो, इसीलिए मैं अभी छोटी-छोटी वीडियोस बन रही हैं ताकि आपके जो टॉपिक्स हैं वो आपस में मिक्सअप ना हो और आपको पढ़ने में, नोट्स बनाने में दिक्कत ना हो। तो आज की वीडियो में हमने यहाँ पे मिट्टियों की बात करी। अगले वीडियो में हम फॉरेस्ट की बात करेंगे, वहां से भी काफी सारे प्रश्न बनते हैं। लास्ट वीडियो में हमने जलवायु की बात करी थी। तो ऐसे ही हम पूरे भारत के भूगोल को कवर करेंगे। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, सीरीज आपको अच्छी लग रही होगी। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप में से कई लोग हैं जो वीडियोस देखते हैं लेकिन उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you friends.